है वो भी हम देख रहे हैं। इसके पहले जो पढ़ा था वो सेमी कन्वर्टर था, three phase semi converter, three phase half converter पढ़ा, Three Phase सेमी कन्वर्टर, और अब हम पढ़ रहे हैं three phase full converter. Three phase full converter और इसका दूसरा नाम भी बोलते हैं 6-Pulse converter, ठीक है। ज़्यादा तो इसको 6-Pulse converter से भी जाना जाना जाता है, क्योंकि क्यों वो भी हम देखते हैं। पहले देखने से पहले सर्किट डायग्राम देख लीजिए। यहाँ पे हमने छः स्विच लेके रखी है, ठीक है। ये छः स्विच है और ये पॉपुलर कन्वर्टर है, ठीक है, दूसरों के मुकाबले। तो यहाँ पे छः के छः स्विच है, वो कंट्रोल स्विच है, कोई भी डायोड नहीं है। और यहाँ पे हमने जो लोड का नेचर है वो रजिस्टिव रखा है। अभी आप देखिए कि इसका एक कोई भी एक मोड का ऑपरेशन मैंने ले लिया, ठीक है। तो आर और वाई के बीच क्या हो रहा है उसको डिफाइन करने के लिए मैंने क्या किया कि जब करंट मेरा आर मतलब कि टी वन स्विच कंडक्ट हो रही है और टी सिक्स स्विच कंडक्ट हो रही है तब क्या होगा वो देखने के लिए मैं करंट है वो टी वन से होके लोड से होके टी सिक्स के होके ये पूरा एक लूप क्रिएट हो रहा है, ठीक है। ये आपको बताने के लिए कि किस प्रकार से कब दो स्विच के बीच ऑपरेशन होगा वो हम देखा। अभी उसको अच्छे से डिफाइन करने के लिए यहाँ पे आप देखिए हमने क्या किया, आर वाई बी फेज है वो फेज वोल्टेज हमने ड्रॉ कर दिया। फिर वो फेज वोल्टेज के बाद हमारे पास क्या मिल गया, उसका लाइन वोल्टेज, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने क्या कर दिया, लाइन वोल्टेज, ठीक है। लाइन वोल्टेज ढूँढने के बाद अभी मेरा जो टाइम है वो आ गया कि अब सभी स्विच को क्या देना है, ट्रिगरिंग देना है, ठीक है। तो ट्रिगरिंग कब देना है उसके लिए यहाँ यहाँ बहुत अच्छे से समझाया गया। आप देखिए हमने स्टार्टिंग में 30 डिग्री छोड़ दिया, उसके बाद जो अल्फा है वो मैंने दिया, ठीक है। अल्फा मैंने अल्फा है वो मैंने यहाँ पे भी तीन केस डिफाइन करके रखा है। जैसे कि आप देखिए 30 डिग्री भी देंगे, अगर 60 डिग्री देंगे तो क्या होगा, 60 से ज़्यादा मतलब कि 90 डिग्री देके भी देखा है, ठीक है। तो अल्फा हमने अभी दिया, अल्फा देने के साथ ये हमारा पहला स्विच का जो गेट पल्स है वो हमको मिल गया, ठीक है। एक दो तीन और चार, मतलब कि 120 डिग्री तक वो क्या हुआ, ऑन रहा। दूसरी स्विच थी उसको उसको 60 डिग्री फेज डिफरेंस छोड़ के क्या किया, फिर 120 डिग्री ऑन, फिर 60 डिग्री छोड़ के फिर 120 डिग्री ऑन। इसी प्रकार से हमारे स्विच वन टू थ्री फोर five six सभी स्विच को क्या करेंगे, बारी बारी से ऑन करते जाएंगे। और ये जो है ऑन करने से क्या होगा वो हम देखते हैं, ठीक है। अभी आप देखिए आर फेस के साथ कौन पिक्चर में आएगा, अगर आता है तो टी वन स्विच आ रही है ना, और दूसरी टी सिक्स। तो टी वन और टी सिक्स जब पिक्चर में आती है तब कौन से दो फेस पिक्चर में आ रहे हैं, एक आर और दूसरा वाई। तो यहाँ पे देखिए टी वन और टी सिक्स दोनों स्विच जब शुरू होगी, ठीक है, ये वाला देखिए टी वन और ये देखिए टी सिक्स, ठीक है। तो आर और ये क्या है, वाई। ध्यान से देखिए, ये है आर और ये है वाई, दोनों में कॉमन कौन सा पार्ट है, तो कि दोनों में कॉमन पार्ट ये है, ठीक है, ये और ये। तो इसके नीचे आपको क्या मिल गया, उन दोनों की वजह से जो लाइन वोल्टेज मिल रहा है वो आपको मिल गया आर वाई। समझ समझ में आ गई बात? इससे बेहतर और कोई एग्जाम्पल नहीं हो सकता। ध्यान से देखिए क्या कहा है, आर फेस किसके साथ लिंक है, टी वन स्विच के, वाई है टी सिक्स के साथ। तो हमने क्या किया, टी वन ऑन कर दिया, टी सिक्स भी ऑन कर दिया, दोनों जब साथ में ऑन हो गए तब हमको जो मिल रहा है वो आर वाई की वजह से वोल्टेज मिल रहा है, ठीक है। तो इसी प्रकार से बाकी के जो भी वोल्टेज है वो उसी प्रकार से मिल रहे हैं। जब भी कोई भी दो स्विच का कॉम्बिनेशन बन रहा है तब वो हो रहा है। और कौन कौन सी स्विच तब कंडक्ट कर रही है वो यहाँ पे हमको दे के रखा है, तो वो बहुत बढ़िया है, आप इसको समझिए। और एक एक स्विच का आप ऐसा नहीं कि एक स्विच समझ के छोड़ दिया, जैसे हमने ये एक स्विच का समझा ऐसे आप हर एक स्विच का समझिए, ठीक है। इससे बेहतर आपका कंसेप्ट क्लियर होगा। आगे जाके भी आपको जो इन्वर्टर आप जब सीखते हैं 120 डिग्री ऑपरेशन, 150 डिग्री, 180 डिग्री, उसमें भी आपको ये काम आएगा, ठीक है। यहाँ पे दूसरा एक बात मैं हर बार कहता हूँ कि वेवफॉर्म का स्टार्टिंग पॉइंट देखना सीखिए, एंडिंग पॉइंट देखना। यहाँ पे स्टार्टिंग है pi by six plus alpha, बीच वाला जो आपको पॉइंट मिल रहा है pi by two plus alpha, ठीक है। तो इसका हर हम इसके पहले जो भी वेवफॉर्म देखे थे, ठीक है, अभी एकदम ध्यान से देखिए, इसके पहले हमने जो भी वेवफॉर्म देखे थे थ्री फेज वाली बात हो रही है, तो उसमें pi by six plus alpha starting था, एंडिंग क्या था, पाई था या तो फिर five pi by six plus alpha. पर यहाँ पे देखिए बीच में ही एंडिंग आ गया, क्या है, pi by two plus alpha. तो यहाँ पे दूसरे जो converters थे उसमें जब तक हमको थ्री पल्स मिल रहे थे, तो यहाँ पे उसी टाइम में हमको कितने पल्स मिल गए, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। दूसरे जो converters थे उसमें यही टाइम में हमको कितने पल्स मिल रहे थे, तीन, जबकि यहाँ पे हमको उसी टाइम में कितने पल्स मिल गए हैं, छः, ठीक है। तो इसी प्रकार से इसको क्या नाम से भी जाना जाता है, छः pulse converter, six pulse converter, ठीक है। सेम वही अगर बात हम 60 डिग्री के लिए करें तो किस प्रकार से मिलेगा, अब इसके लिए हमको इतना डिफाइन करने की ज़रूरत नहीं है, ये आपको पूरा समझ में आ जाएगा, ठीक है। और अगर आप 60 डिग्री के ऊपर जाते हैं 90 डिग्री में तो आपको बीच में डिसकंटिन्यूस मोड देखने को मिलेगा। दूसरा जो डिफरेंस है वो आप यहाँ पर भी देख सकते हैं कि इस तरह अगर आप डिग्री है वो तीस सिक्सटी से नीचे रखेंगे तो आपका जो एवरेज वोल्टेज है वो क्या मिलेगा, ज़्यादा मिलेगा। जबकि ये आप देख सकते हैं कि अगर आप 60 डिग्री रख रहे हैं, जब भी आप 60 से नीचे जाओगे तो आपका वोल्टेज सबसे ज़्यादा मिलेगा। अगर आप 60 रखोगे तो मॉडरेट मिलेगा। अगर आप 60 से ज़्यादा कर देते हो तो वोल्टेज बहुत ही कम मिलेगा। जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ज़ीरो हो ही नहीं रहा है, यहाँ वोल्टेज ज़ीरो नहीं हो रहा है, ठीक है, जबकि यहाँ पे वोल्टेज ज़ीरो हो रहा है, ठीक है, और यहाँ पे ज़ीरो तो हो रहा है, बीच में गैप भी मिल रहा है, ठीक है, तो और वोल्टेज कम हो गया, ठीक है। तो ये तीनों के बीच बड़ा डिफरेंस है।
कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में इसमें से क्वेश्चन ये भी निकल सकता है वोल्टेज रिलेटेड, ठीक है। तो ये भी आप साथ में ध्यान ध्यान में रख सकते हैं। ये जो छोटी छोटी बातें हैं पॉइंट्स, वो मैं आप नहीं मानता कि आपको समझाने की ज़रूरत है, या आप इजीली गेट इट कर पाओगे कि I R is equal to I O लिया है, I Y is equal to उसका डायरेक्शन है वो उल्टा है इसलिए आई नेगेटिव है, ठीक है। तो यहाँ पे जो बात था हमारा थियरी पोर्शन कंप्लीट हुआ। इसके लिए अगर रिपल फ्रीक्वेंसी और आउटपुट एवरेज वोल्टेज एक एग्जांपल दे के रखा था, साथ में ले लिया, देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ रिपल फ्रीक्वेंसी जो दूसरे कन्वर्टर्स थे उसमें हम क्या कर रहे थे, 50 हर्ट्ज इंटू थ्री पल्स मिल रहे थे, इसलिए इंटू थ्री कर रहे थे। यहाँ पे 50 फ्रीक्वेंसी तो हमने लिया, पर उसके साथ छः पल्स का कन्वर्टर है, इसलिए छः को गुनना पड़ेगा। मतलब कि हमारा रिपल फ्रीक्वेंसी है वो 300 हर्ट्ज है, ठीक है। अगर हम चाहे कि ये 300 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी ना रहे, प्योर डीसी करंट मिले, तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, इंडक्टिव लोड को लाना पड़ेगा, ठीक है। अभी यहाँ पे देखिए to determine average voltage find करके रखा है। तो यहाँ पे हम जानते हैं कि अल्फ़ा का वैल्यू 60 से नीचे रखे या ऊपर रखे वो वाला केस आता है, इसलिए हम क्या करते हैं एवरेज वोल्टेज का जो हमारा सिंपल फॉर्मूला है वही यहाँ पे आएगा, पर जो लिमिट है उसमें हमको ध्यान रखना है, जैसे कि हमने इसके पहले भी क्वेश्चन में देख के रखा है। अगर नहीं आपको मालूम है तो वो पहले देख लेना, ठीक है। तो ये हो गया हमारा अल्फ़ा लेस देन और इक्वल टू सिक्सटी और अल्फ़ा ग्रेटर देन सिक्सटी, दोनों केस के लिए हमारा ये मैथमेटिकल इक्वेशन भी प्रूव हो गया। अभी आ, आज का जो सेशन है वो ये एग्जांपल पे अभी सोल्व करके हम छोड़ देंगे, ठीक है। ये आखिरी वाला एक एग्जांपल देख लेते हैं, बाकी का हम कल देख लेंगे, ठीक है। तो ये देखिए एक एग्जांपल दे के रखा है, सिंपल एग्जांपल है, इससे आपका माइंड ऑफ माइंड में जो कुछ थोड़ा डाउट होगा वो आई होप दैट के क्लियर हो जाए। तो ध्यान से देखिए पहले, a three phase bridge circuit is supplied by 200 volt, ठीक है। एक थ्री फेज ब्रिज सर्किट है उसको 200 वोल्ट दे के रखा है। अज्यूम कंटिन्यूस लोड करंट, आप ऐसा अज्यूम कीजिए कि कंटिन्यूस लोड करंट है, ठीक है, मतलब कि अल्फा का वैल्यू है वो 90 या ऐसा कुछ नहीं है, उससे कम है, ठीक है। Determine mean load mean load voltage at firing angle 0 degree, 45 degree and 90 degree, ठीक है। और क्या कहा है, नेग्लेक्ट नेग्लेक्ट ऑल डिवाइस ड्रॉप्स, ठीक है। आपको दूसरा स्विचिंग लॉस, कंडक्टेंस लॉस वो कुछ आपको देखना नहीं है, ठीक है। अभी क्या किया है, if commutating diode is placed across the load then what will be the mean load voltage at alpha equal to 120 degree, ठीक है। आपको बोला है कि मीन लोड वोल्टेज भी फाइंड कीजिए अगर अल्फा 120 डिग्री पे होता है तो, ठीक है। तो अभी हम देखते हैं कि 0 डिग्री, 45 डिग्री और 90 डिग्री पे क्या मिलता है हमको एवरेज वोल्टेज। तो हम सब जानते हैं कि एवरेज वोल्टेज का जो इक्वेशन है जो हमने बहुत बार देखा है, ठीक है। तो ये output average voltage three root three V M upon pi cos alpha. अभी अल्फा का जो वैल्यू है वो हमको चेंज करते जाना है, जीरो रखना है, बाद में फोर्टी फाइव और बाद में नाइन्टी। तो हमने तीनों केस ले लिए, alpha zero, alpha forty five, alpha ninety पे थ्री रूट थ्री। ये हमने आ, हमारा जो वी एस आर एम एस, ठीक है, ये जो हमारा टू हंड्रेड वोल्ट था उसको हमको ढूँढने के लिए हमने क्या किया, रूट टू से आ, हमने हमने इसको क्या किया, पीक ढूँढने के लिए रूट टू से उसको गूंद दिया, ठीक है। तो यहाँ पे three root three root two into two hundred volt upon pi cos zero, cos zero का वैल्यू होता है वन, तो ये हमसे हमको सबसे ज़्यादा वाला वोल्टेज यहाँ पे मिलेगा four sixty seven point eight one volt. दूसरा जो वोल्टेज मिल रहा है थ्री थर्टी वोल्ट। तीसरा जो नाइन्टी डिग्री मतलब कि कोस क्या हो गया, जो वेवफॉर्म है उसका जीरो वाला पॉइंट, ठीक है। तो ये हो गया हमारा जीरो वोल्टेज। अभी दूसरा जो पॉइंट हमको बोला था, पहला वाला हमने कंडीशन उसका फाइंड कर दिया, ठीक है, ये वाला। अभी दूसरा वाला क्या बोला है, mean load voltage at alpha equal to one twenty degree. तो mean load voltage alpha equal to one twenty degree मतलब कि रेडियन में देखें तो टू पाई बाई थ्री उसको बोला जा सकता है, ठीक है। तो इसके लिए हमने एवरेज वोल्टेज का इक्वेशन डाल दिया। अभी आप ध्यान में दीजिए, ये एवरेज वोल्टेज का इक्वेशन है, पर ये है, ये इससे डिफरेंट है, ठीक है। ये वाला तो था three root three V M upon pi cos alpha, और आप बोलोगे तो ये तो अलग है। क्यों अलग है? क्योंकि हमने थियरी में ऑलरेडी देख लिया है। तो इसके लिए आप थियरी अगर नहीं देखी है तो अच्छे से देखिए। जब अल्फा is greater than sixty तो हमको आउटपुट एवरेज वोल्टेज क्या मिलता है, three root three V M upon pi one plus cos pi by three plus alpha. और जब हमारा अल्फा सिक्सटी या सिक्सटी से कम होता है तब हमको क्या इक्वेशन आउटपुट एवरेज वोल्टेज का मिलता है, three root three V M upon pi cos alpha. तो ये कंडीशन के मुताबिक हमने क्या किया है, हमारा जो अल्फा है वो पहले देखा, हमने देखा कि अल्फा क्या है, नाइन्टी से अप है, कितना है वन ट्वेंटी, इसलिए हमने क्या किया, जो सॉरी सिक्सटी से अप है, इसलिए हमने क्या किया थ्री रूट थ्री ये वाला इक्वेशन यूज़ कर दिया और हमको क्या आंसर मिल रहा है, जीरो वोल्ट, ठीक है। तो आज का सेशन हम यहाँ ही ख़त्म कर रहे हैं। आई होप that कि आप सबको ये डाउट है वो क्लियर हो गए होंगे।